सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं स्वस्त निरोगी जीवन जीने के लिए सबसे पहले टिप्स पाएं नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिल्दीलाइब टिप्स में आज जिस विसे में हम बात करने वाले हैं वो हैं दूद में लेसन डाल कर पीने के फाइदे पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले क्योंकि इस चैनल पे हम ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड वीडियो रेगुलरली डालते हैं और हाँ वीडियो को लाइब जरूर करें क्योंकि इससे हमें ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने की मोटि अपने घर पर ही रहकर अपने शरीर का खयाल रखना चाहिए कहते हैं कि दूद पीने से बहुत सारे फाइदे होते हैं जैसे कि दूद खुद में ही एक संपूर्ण आहार होता है जिसमें शरीर के लिए आविश्यक प्रोटीन और वाइचमिन्स होते हैं अनेक रोगों को ठ परिचित हैं जैसे कि लेसुन का सेवन करने से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है कोलिस्ट्रोल की रोग ठाम की जा सकती है आपकी भूक भी बढ़ती है सर्दी जुकाम और बुखार के लिए लेसुन को बहुत ही कारगर माना गया है तो ये तो हो गई दूद और ल लेसुन की कल्या जिसका छिलका हटाकर आप धोलीजे उसके अधा आपको चाहिए एक कप भूर और एक कब पानी अब इस लेसुन को हमें थोड़ा कोट लेना है तुसक्andis this lesson को हमने lesson को डाल दिया है और थोड़ा से कोट लेंगे अच्छे से जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने लेसन कूट कर ले लिया है अब हमें आगे बनाने स्टार्ट करना है ऐसे एक पैन चड़ा लीजिए उसमें आपको एक कप दूट डालना है एक कप दूट के बाद एक कप पानी उसके बाद आपकी यह जो कुटी वी लेसन की कलियां है वो इसमें डाल दीजिए और इसे थोड़ा सा ऐसे मिला दीजिए बस इसे हमें तब तक उबालना है जब तक यह थोड़ा गाहरा ना हो जाए थोड़ी देर चलाकर इसे छोड़ देंगे जयता कि आप देख सकते हैं दूद अब बहुत अच्छा गाहरा हो चुका है बस अब हमें इसे उतार के छान लेंगे और आपका लेसन वाला दूद बनके तयार हो गया तो फ्रेंड्स आपका लेसन वाला दूद बनके तयार हो चुका है इस प्रोसेस से लेसन के सारे गुन दूद में मिल जाते हैं और हाँ इस लेसन वाले दूद के कई अनेक फाइदे हैं जैसे की पेट की बिमारी, पेट के कीडों, सर्दिया जुखाम, बॉड़ी पेन, भी स्ट्रॉंग करता है, अगर आप रात को सोने से पहले लेसन वाला दूद पी के सोते हैं तो यह आर्युवेद के अनुसार यह आपके बॉवल मुव्मेंट को बढ़ाता है और स्टूल को भी सॉफ्ट करता है, जिस कारण कबज की समस्या दूर होती हैं, तो आज के स्टे हेल्दी और स्टे बलेस्ट थैंक यू